हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं जयंत नेगी आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों लास्ट टाइम हम लोगों ने सेट्स के बारे में थोड़ा सा हमने बेसिक सी नॉलेज ली थी। दोस्तों आज हम सेट्स का जो सेकंड पार्ट है वो स्टार्ट करने वाले हैं। लास्ट टाइम की जो वीडियो थी दोस्तों, उसमें क्या हुआ था कि काफ़ी पीछे से नॉइज़ आ रही थी, जिसके कारण से वो वीडियो प्रॉपरली नहीं बन पाई थी, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। लेकिन अब जो ये वीडियो बनेंगी वो टोटली वो सारी की सारी प्रॉपर वीडियोस बनेंगी और आपको मेरी कोशिश रहेगी कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज दे सकूं। और अब चलिए ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करते, हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो देखिए लास्ट टाइम हम लोगों ने सेट्स के बारे में पढ़ा था। अगर किसी को सेट्स के बारे में अगर नॉलेज अगर नहीं है, वो कोई मेरे इस चैनल पे पहली बार आ रहा है तो मेरी लास्ट वाली वीडियो को देख सकता है। उसमें उसमें मैंने सेट्स के बारे में प्रॉपर एक नॉलेज दी है कि बेसिक जो नॉलेज है वो मैंने उसके बारे में बताया है। लेकिन फिर भी मैं थोड़ा बहुत सेट्स का जो आइडिया वो मैं इसमें इस वीडियो में ज़रूर दूंगा। देखिए सेट्स को हमने बताया था कि जो एक्चुअली जो सेट्स होते हैं वो it is a well defined collection of object. जैसे मैंने वेल डिफाइंड के बारे में बोला था कि जो एक्चुअली हमारी चॉइस पे डिपेंडेंट नहीं होते हैं, वो कलेक्शन होता है नंबर्स का या ऑब्जेक्ट्स का जो कि इंडिपेंडेंट होता है हमारी चॉइस से। ओके, जो सेट्स है, सेट्स में जैसे हमने एग्जाम्पल हैं, एग्जाम्पल हमने दिए थे कि जैसे नेचुरल नंबर्स होते हैं, ये सेट्स होते हैं, होल नंबर सारे के सारे सेट्स होते हैं, the set of integers. Okay, जो सेट्स है एक्चुअली ये देखा जाए तो इसकी जो थ्योरी है, मैं इस सेट्स जो चैप्टर है इसमें इतना एम्फेसाइज इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि देखिए मैंने पहले ही बोला था, लास्ट टाइम में मैंने बोला था कि जो अगर हमारा अगर हमें अपना बेसिक अगर बहुत स्ट्रॉन्ग करना है तो हमें क्लास इलेवेंथ की जो मैथमेटिक्स है उसमें जो अगर हमें ट्वेल्थ में बहुत अच्छा करना है तो मेरी क्लास की इलेवेंथ की जो मैथमेटिक्स है उसका बेस बहुत अच्छा होना चाहिए। तो क्योंकि ये हमारा स्टार्टिंग चैप्टर है, अगर हमें यहाँ पर अगर हमें कई चीज़ें अगर हम प्रॉपरली सीख लेंगे तो हम ट्वेल्थ में बहुत अच्छा कर पाएंगे। इवन आगे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है like N T A, I I T, J E E, वहाँ पर भी हमारा जो स्कोर है वो काफ़ी अच्छा रहेगा। ओके, तो <clears throat> देखिए जो सेट्स है, ये जो जो कॉन्सेप्ट है, this is being used in almost every branch of mathematics. That's why मैं इसको इतना ज़्यादा मैं इसमें एम्फेसाइज करके कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए ये आगे जाके अगर आप सपोज करो ग्रेजुएशन में भी अगर आप मैथमेटिक्स परस्यू करते हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन में भी करते हैं तो ये कॉन्सेप्ट का यूज़ आपका आगे भी होगा। तो इसलिए अगर आप यहीं से अगर आप इसको प्रॉपर अगर आप इसमें बेस बना लेंगे तो ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है। ओके, तो जैसे जॉर्ज कंटूर थे 1854 से 1918 तक इनकी ये।
मतलब रहे, तो <clears throat> इन्होंने इसका, इस, ये ये जो थ्योरी है इन सेट की, इन्होंने इसको डेवलप किया था, ठीक है। तो सेट्स के बारे में हमने पहले से ही पढ़ा था कि भाई जितना भी वेल डिफाइंड कलेक्शन होता है जो ऑब्जेक्ट्स का, उसी को हम सेट्स बोलते हैं। इसमें कोई भी जो हमारा जो कोई भी ऑब्जेक्ट्स या जो कलेक्शन जो किसी भी ग्रुप में रखे जाते हैं, जो मेंबर्स जो इस ग्रुप के होते हैं वो वेल डिफाइंड होते हैं, ओके, और वो हमारी चॉइस पर नहीं होते हैं, ठीक है ना। तो इसके जैसे एग्जांपल्स हैं, जैसे हमने देखे थे एग्जांपल्स, जैसे मैं कुछ एग्जांपल्स और बताऊं, जैसे odd number less than ten, तो odd number less than ten कौन कौन से होंगे? वन, थ्री, फाइव, सेवन, नाइन, ठीक है। So this is a set. Rivers of India, rivers of India का अगर हम बात करें तो ये भी आपका क्या बनाता है, सेट बनाता है। जो जो इंडिया के अंदर सारी के सारे रिवर्स होंगे एक सेट बनाएगा। Vowels in the English alphabet, जैसे vowels in the English alphabet कौन कौन से होंगे, अगर हम इसको देखें तो <clears throat> ये होंगे A, E, I, O, U. Similarly the prime factor of two hundred ten, two hundred ten के प्राइम फैक्टर बताइए। जैसे टू हंड्रेड टेन के प्राइम फैक्टर क्या क्या होंगे, टू, थ्री, फाइव, सेवन, जो कि प्राइम फैक्टर है ऑफ टू हंड्रेड टेन। प्राइम फैक्टर यानी जो सिंपली इसको डिवाइड करते हैं और खुद डिवाइड नहीं होते। Prime numbers are those number which is actually divisible by one और इटसेल्फ, यानी जो कि या तो सिर्फ वन से डिवाइड होते हैं या तो खुद से। तो जैसे टू है, टू एक प्राइम नंबर है तो इसका प्राइम फैक्टर है तो टू से डिवाइड होता है, इसी तरह से थ्री से डिवाइड होता है, फाइव से डिवाइड होता है, सेवन से डिवाइड होता है। तो एक्चुअली इनका भी अगर हम कलेक्शन लें तो ये क्या आपका एक सेट है, क्योंकि it is well defined, okay. तो ये सारे के सारे हमने देखे थे। इसके बाद देखिए अब सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है सेट्स को रिप्रेजेंट करना। जैसे हम अभी तक इसके बारे में, सेट्स के बारे में हमने पढ़ा कि जो सेट्स होते हैं वो एक्चुअली किस तरीके से, अभी तक हम इसको सिर्फ नोटेशन में एक ही तरह के नोटेशन में देख रहे हैं, लेकिन इसको रिप्रेजेंट करने के और भी कई सारे वेज होते हैं। तो एक्चुअली जो सेट होता है, सेट को हम दो वे में रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए पहली जो फॉर्म है वो है रोस्टर फॉर्म, और इसको हम टेबुलर फॉर्म भी बोलते हैं। सेकंड है सेट बिल्डर फॉर्म।
Okay, तो जनरली जो सेट्स होते हैं वो दो फॉर्म में रिप्रेजेंट होते हैं, एक होती है रोस्टर फॉर्म और एक होती है सेट बिल्डर फॉर्म। ये सारी की सारी जो फॉर्म है ये रोस्टर फॉर्म है। रोस्टर फॉर्म में सिंपली हमारे पास एक कर्व ब्रैकेट होता है और इसके अंदर हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट्स को रिप्रेजेंट करते हैं एज इट इज। ओके, तो सारे के सारे जो एग्जाम्पल हैं ये सारे के सारे रोस्टर फॉर्म के एग्जाम्पल हैं, जैसे natural number, whole number and the set of integers and the prime numbers less than 10, vowels, है ना, prime factor of two of two ten, ना, वी कैन सी दैट। तो ये सारे के सारे आपके क्या हैं, रोस्टर फॉर्म के एग्जाम्पल हैं। अब आता है set builder form. Set builder form क्या है? अगर मैं सेट बिल्डर फॉर्म की बात करूं तो इन्हीं फॉर्म्स को मैं कुछ डिफरेंट वे में भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल नेचुरल नंबर को मैं लिख सकता हूं x such that x is a natural number. Okay, so actually मैं इसमें जो डाटा है या जो भी आपका जो नंबर्स हैं मैं इनको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ इन अर्थमेटिक फॉर्म, यानी जो कलेक्शन है, ये ग्रुप है, मैं इसको जनरली एक अर्थमेटिक फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, जबकि सेट बिल्डर फॉर्म में मैं इसको एल्जेब्रिकली रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ओके, तो इसी तरह से जैसे सपोज करो ए वाला सेट है, ये वाला सेट, इसको मैं रिप्रेजेंट करूँगा तो मैं किस तरह से रिप्रेजेंट करूँगा, x such that x is an odd natural number less than 10. Okay, so we can see that x, x is an odd number, natural number less than 10. मैं इसको इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। तो ए जो सेट है इसको रिप्रेजेंट करने के दो तरीके हैं।
एक तो है one three five seven nine जो कि एक रोस्टर फॉर्म है, और A x x is an odd number less than ten. तो इन दोनों का जो आंसर है वो सेम है। लेकिन जो हम, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, स्टार्टिंग में जो, जो सेट बिल्डर फॉर्म है ये थोड़ा सा कन्वीनियंट नहीं लगती है, लेकिन आगे जाके सबसे ज़्यादा ये यूज़ जिस मेथड का हम कह सकते हैं कि मैथमेटिक्स में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है वो इसी मेथड का यूज़ होता है। तो हमारा जो मेन फोकस रहेगा हम इसी पर रहेगा कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इसी को हम आगे भी यूज़ करेंगे। ओके, तो आई होप कि आपको ये सब समझ में आ गया होगा कि जो सेट है, set is a well defined collection. Set को रिप्रेजेंट करने के दो वे होते हैं, एक होता है रोस्टर और एक होता है set builder form. Okay, now okay, <clears throat> now the most important thing sets में, देखिए सेट में जब भी कोई नंबर है, सपोज करो मेरे पास एक वर्ड है school. Okay, now this is, we want to, uh, form a set of this word school के, तो हम इसको कैसे बनाएँगे? The set of, uh, all letter forming this word school. तो हम इसको कैसे बनाएँगे? It is represented by a, we can see that इसमें कौन-कौन से लेटर हैं, जैसे एक है S C H O L. Okay, now देखिए इसमें ओ दो बार रिपीट हो रहा है, लेकिन हम लोग कोई भी सेट के अंदर कोई भी जो एलिमेंट्स होता है वो बार बार रिपीट नहीं होता, उसको हम एक ही बार प्रेजेंट करते हैं। जैसे अगर आपके सामने स्कूल है तो स्कूल के अंदर भले ही जो वर्ड है, वर्ड के अंदर दो बार ओ का ओ दो बार रिपीट हो रहा है, लेकिन जब आप उसको सेट फॉर्म में लिखेंगे तो कोई भी जो नंबर है या कोई भी एलिमेंट है वो एक ही बार आपका, एक ही बार उसको आप क्या करेंगे, शो करेंगे, एक से ज़्यादा बार उसको शो नहीं कर सकते। ओके, सिमिलरली जैसे अगर हमने और भी, जैसे हमारे पास कोई वर्ड है ना, उसमें हमें ये चीज़ को ध्यान में रखना है कि हम उसमें एक से ज़्यादा बार किसी भी एलिमेंट को किसी भी सेट के अंदर रिप्रेजेंट नहीं करेंगे। ओके, नाउ अब कुछ और एग्जाम्पल, सेट्स के, जैसे x square plus x minus two, let we have this equation. ये आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ऑफ ऑर्डर टू। ओके, नाउ हमें चाहिए इसका सॉल्यूशन सेट। तो सॉल्यूशन सेट क्या हो सकता है इसका, अगर आप इसको सॉल्व करो, x square plus minus two, so it can be written as two minus one x minus two is equals to zero. So it will be x square plus 2x minus x minus 2 equals to 0. So x minus 1 and x plus 2 equals to 0. So the solution set will be x is equals to 1 and minus 2. तो इसको अगर हम सेट में रिप्रेजेंट करें तो it will be 1 and minus 2. So this is set. Okay. So generally जो इसमें क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चन इसी लेवल के आते हैं कि आपको सेट्स को <clears throat> जैसे अगर सपोज करो, अगर हम स्टार्टिंग में अगर जो आपके क्वेश्चंस आएंगे वो इसी में आएंगे कि आप एक जो सेट है उसको रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट करें या रोस्टर को आप सेट बिल्डअप फॉर्म में कन्वर्ट करें। तो जनरली इसी टाइप के इसमें स्टार्टिंग जो फर्स्ट एक्सरसाइज है इसमें यही टाइप के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल एक और है, one by two, two by three, three by four, five by six, six by seven. Okay, ये आपकी रोस्टर फॉर्म है। इसको हमें सेट बिल्डअप फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो सेट बिल्डअप फॉर्म में इसको कन्वर्ट करने का कैसा तरीका रहेगा, we can clearly see that one two three four five six seven, ये सारे के सारे क्या हैं, नेचुरल नंबर है। ओके, तो डेफिनेटली इसको लिखने का तरीका क्या रहेगा, x सच that x किसका एलिमेंट है, definitely x is element of natural number. Okay, x is element of natural number. Now we can see that कि जो नेचुरल नंबर है वो इस टाइप की फॉर्म में है। अगर मैं वन को एन मानूं तो डेफिनेटली जो टू होगा वो क्या होगा, वन प्लस वन यानी एन प्लस वन। सिमिलरली अगर टू अगर एन है तो this is two plus one. So we can see that n upon n plus one.
Okay, and जो ये एन है ये कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रहा है? वन से लेके डेफिनेटली सिक्स तक, बिकॉज जो लास्ट में वो सेवन है, क्योंकि अगर आप एन की वैल्यू यहाँ पर सेवन रख देंगे तो सेवन प्लस वन क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, तो ये इससे बाहर चला जाएगा। तो जो एन की वैल्यू है वो आपकी वन से लेके सिक्स तक। Okay, so this is this is a roster form and this is a set builder form. Okay, the second one is uh, not convenient right now, but आगे जाके बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट होने वाली है। Okay, so uh, so these are uh, we can say uh, uh, the presentations of uh, set uh, that we can uh, present any uh, set in two forms, so roster form and set builder form. Okay, अब uh, जैसे मेरे पास कुछ NCERT के क्वेश्चंस हैं, मैं इनको देखना चाहूँगा। जैसे एक्सरसाइज 1.1 मैं देख रहा हूँ, इसमें उसको मैं थोड़ा सा ओरली मैं सॉल्व भी करेंगे और पूछेंगे भी, मैं देखना चाहूँगा कि आप कितना उसका आंसर देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल है इसमें the collection of all month of a year beginning with the letter J. Now आपने बताना है कि सेट है या नहीं है। देखिए collection of all months of year beginning with the letter J, J से स्टार्ट होने वाले मंथ कौन कौन से हैं? जैन, इसके बाद फेब आता है, नहीं, मार्च नहीं, अप्रैल नहीं, मई नहीं, जून, जुलाई यस, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। तो इसका मतलब कौन कौन से हैं? एक तो है आपका डेफिनेटली एक है जैन, जून एंड जुलाई। तो ये वेल डिफाइंड है, डेफिनेटली वेल डिफाइंड है, so it is a set. Okay, the collection of ten most talented writers of India, the collection of ten most writers of India, is that a set? No, not at all, because it is up to our choice. A team of 11 best cricket batsmen in the world? Of course not, because it is again up to our choice. The collection of all boys in your class, the collection of all boys is not up to our choice, so that's, that's why it is a set. Okay, a collection of all natural number less than 100, the collection of all natural number less than 100 is again a set, because we know that start, अगर हम स्टार्ट करें कहाँ से कहाँ तक होते हैं, 1 से लेके 99 तक जितने भी नंबर्स हैं ये आपके प्रॉपरली डिफाइंड है। ओके, इसी तरह से the collection of novels written by the writer Munshi Munshi Premchand. Munshi Premchand ने जितने भी जो नॉवेल्स लिखे हैं उन सबका collection again it is well defined, because जो उनके नॉवेल्स हैं वो आपका कलेक्शन क्या है, वेल डिफाइंड है। Okay, the collection of all even integers, ये भी आपके क्या है, ये सारे के सारे हम कह सकते हैं कि these all are the examples of sets. Okay, तो I hope कि आज का जो लेक्चर है आपको पसंद आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं अभी ज़्यादा लंबी वीडियोस नहीं बनाऊंगा, मैं शॉर्ट वीडियोस बनाऊंगा ताकि आप लोगों को भी ये समझ में आ सके। और प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अगर मेरा पसंद आता है तो इसको प्लीज़ शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।